Assalamu alaikum all. Welcome back to my YouTube channel. Today we are going to study chapter number 26 circulation and gas exchange. आपको पता है circulatory system दो तरह के होते हैं, ओपन circulatory सिस्टम है, क्लोज circulatory सिस्टम है। किन किन ऑर्गेनिजम्स में ये सिस्टम्स प्रेजेंट हैं, ये हम आज सारी डिटेल देखेंगे। फर्स्ट हमारा जो इसमें टॉपिक है वो है transport system in invertebrates. Video आपने एंड तक देखनी है क्योंकि ये थोड़ा लेंथी चैप्टर है। सबसे पहले हम प्रोटोजुआ की बात करते हैं। ट्रांसपोर्ट सिस्टम इन Invertebrates में प्रोटोजुआ की बात करें तो आपको पता है स्मॉल ऑर्गेनिजम्स होते हैं, large surface area to volume ratio होता है इनका, इसलिए इनमें सर्कुलेशन होती है सिंपल डिफ्यूजन के थ्रू। स्पॉन्जेस की बात करें तो स्पॉन्जेस में क्या होता है, एक कैविटी प्रेजेंट होती है, ठीक है। उस कैविटी में ये क्या करते हैं, अच्छा कैविटी में क्या होता है, ये सर्कुलेट करते हैं एक्सटर्नल वाटर को, ठीक है। इनमें इंटरनल फ्लूइड की सर्कुलेशन नहीं होती। Cnidaria की बात करें तो इनमें गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी होती है जो फ्लूइड फील्ड होती है, ठीक है। इस तरह ये क्या करते हैं, इंटरनल फ्लूइड को सर्कुलेट करते हैं। गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी ना जो ये जो है सारे न्यूट्रिएंट्स को डिस्ट्रीब्यूट कर देती है क्योंकि सेल्स इसके नज़दीक नज़दीक होते हैं, और जो कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह होती है वो भी डिफ्यूजन के थ्रू गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी में आ जाती है। फ्लैटवर्म्स की बात करें तो इनमें भी गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी होती है, लेकिन इनमें ब्रांच्ड होती है। ब्रांचिंग का फ़ायदा ये होता है कि एफिशिएंट जो है ना वो डिफ्यूजन हो जाती है, लेकिन ब्रांचिंग जो है ना ये सिर्फ सूटेबल है स्मॉल ऑर्गेनिजम्स के लिए क्योंकि साइज़ मैटर करता है ना। स्यूडोसिलोमेट्स की बात करें तो इनमें स्यूडोसिलोम होती है, ठीक है। इसमें जो स्यूडोसिलोमिक फ्लूइड होता है उसको यूज़ किया जाता है ट्रांसपोर्ट के लिए। इसके अलावा स्यूडोसिलोम जो है ये बॉडी मूवमेंट में भी इन्वॉल्व होती है। Mollusca की बात करें तो Mollusca में circulatory सिस्टम प्रेजेंट है, ठीक है, और ये ओपन circulatory सिस्टम है। इनमें क्या होता है, मस्कुलर पंपिंग हार्ट होता है जो मूव करता है फ्लूइड को in a specific direction direction और ये डायरेक्शन हम कैसे मेंटेन रखते हैं, यूनी डायरेक्शनल ब्लड वेसल्स की हेल्प से। Mollusca में क्या होता है, circulatory सिस्टम होता है, कौन सा, open circulatory system, muscular pumping heart होता है, और वो हार्ट क्या करता है, फ्लूइड को मूव करता है इन स्पेसिफिक डायरेक्शन, और ये स्पेसिफिक डायरेक्शन मेंटेन कौन करता है, यूनी डायरेक्शनल ब्लड वेसल्स। अब circulatory सिस्टम दो तरह के हैं, ओपन है, क्लोज हैं। क्लोज में क्या होता है कि ब्लड जो है वो ब्लड वेसल्स में ही प्रेजेंट होता है। ओपन में क्या होता है कि ब्लड जो है वो डायरेक्टली बात करता है टिश्यूज़ को। Circulatory फ्लूइड की हमने पहले बात की, अब हम ज़रा इसकी करेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं।